My YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं industrial method of preparation of formaldehyde discuss करूँगी। तो इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले हमने लेने दो मोल लेने मिथेनल के। मिथेनल क्या होता है, C H three O H इसकी हमने ऑक्सीडेशन करवानी है, ठीक है। कैटालिस्ट कौन से होंगे, एफ ई ओ और M O two O three. अब इनको 500 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पे हीट अप करना है। ये जो हम मिथेनल लेंगे ये वेपर्स फॉर्म में लेंगे, ठीक है। तो क्या होगा, मिथेनल के एक ओ OH से हाइड्रोजन और यहाँ पे अल्फ़ा कार्बन से हाइड्रोजन, ये दोनों हाइड्रोजन यहाँ से रिमूव हो जाएंगे। ये हाइड्रोजन निकलेगा तो अपना बॉन्ड इधर शिफ्ट कर देगा, इधर कार्बन और ऑक्सीजन के दरमियान डबल बॉन्ड बन जाएगा इस तरह से। तो बाकी क्या बचा, एक हाइड्रोजन ये, एक हाइड्रोजन ये, तो इस तरह से हमारे पास फॉर्म अल्डिहाइड बन गया। ये दोनों हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ वाटर की फॉर्म में निकल गए। क्या होता है, two atoms of hydrogen are removed, one atom from O H group and other is from alpha carbon. Alpha carbon वो कार्बन होता है जिस ये ओ एच ग्रुप के साथ वाला कार्बन कौन सा है, अल्फा कार्बन है। इस तरह से हम अल्डिहाइड को प्रिपेयर कर सकते हैं।